इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, यदि आपने मिर्च के पौधे गमलों में, ग्रो बैग में या ज़मीन पे लगाए हुए हैं, आपकी मिर्च बढ़ नहीं रही है और आप अपनी मिर्च के पौधे से ज़्यादा मिर्च कैसे ले पाएंगे, मिर्च में कौन सी खाद देनी चाहिए, ये सभी बातें आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। आप एक ही मिर्च के पौधे से काफ़ी ज़्यादा मिर्च ले सकते हैं, ये सब इस वीडियो में हम बात करेंगे। हेलो नमस्ते दोस्तों, India green garden YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू किए देते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मिर्च के पौधे को घना करने के लिए हमको मिर्च के पौधे की पिंचिंग करनी होगी। मैंने पहले की हुई है, अभी आप देख सकते हैं जो सिरा मैंने पकड़ा हुआ है उस सिरे को आपको तोड़ना है। अगर आपने गमले में या ग्रो बैग में मिर्च का पौधा लगाया हुआ है तो ऊपरला सिरा जो होता है उसे आप तोड़ दीजिए और काफ़ी ज़्यादा ब्रांचेस फिर मिर्च के पौधे में बन जाती हैं। ये दोनों मिर्च के पौधे जो हैं कि मैंने ग्रो बैग में लगाए हुए हैं। पिंचिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। आप इसे वन जी या टू जी या थ्री जी कटिंग भी बोल सकते हैं। तो मिर्च की पिंचिंग करने से मिर्च का पौधा काफ़ी घना हो जाएगा, उसमें फल भी ज़्यादा बनेंगे। अब बात आ जाती है पिंचिंग कर देने के बाद में पौधे पे ब्रांच ज़्यादा बनेंगी तो पौधे को फर्टिलाइज़र भी ज़्यादा चाहिए। तो देखिए दोस्तों, फर्टिलाइज़र के रूप में आप पौधे में क्या दे सकते हैं और पानी कितना देना चाहिए मिर्च के पौधे में। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मिर्च के पौधे में हमें गुड़ाई महीने में कै बार करनी चाहिए और पानी कितना देना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, महीने में लगभग मिर्च के पौधे में दो बार गुड़ाई करनी चाहिए नॉर्मल तरीके से। जैसे कि अभी मैं कर रहा हूँ, मैंने लगभग 20 दिन पहले गुड़ाई की थी और फिर देखिए मैं इसकी गुड़ाई कर रहा हूँ क्योंकि मेरे यहाँ पे बारिश हो रही है। तो आपको क्या करना है, मिर्च के पौधे में ज़्यादा पानी की नमी ना रखें। अब बात आ जाती है कि भाई जो हमारा मिर्च का जो पौधा है उसमें खाद कौन सी डालें जिससे हमारा मिर्च का पौधा ज़्यादा फूल और फल देने लगे। तो देखिए दोस्तों, मिर्च के पौधे के लिए आपको लेनी है फुली डीकम्पोस्ट गोबर की खाद लेनी है। अगर आपके पास गोबर की खाद हो तो गोबर की खाद डाल दें, या वर्मी कंपोस्ट या आपके पास लीफ कंपोस्ट है, तीनों में से आप कौन सी भी चीज़ एक डाल दें तो आपके मिर्च के पौधे की बहुत अच्छी से ग्रोथ होने लगेगी और आपके पौधे में फूल भी बनना शुरू हो जाएगा। तो देखिए गुड़ाई हमने कर ली है। अब समय है कि मिर्च के पौधे में हम फर्टिलाइज़र डालें। तो वही इस्तेमाल करेंगे क्योंकि सबसे ज़्यादा मैं गोबर खाद इस्तेमाल करता हूं और बहुत ही अच्छा अपडेट भी मुझे मिलता है। तो चलिए दोस्तों, ये दोनों जो पौधे मैंने तैयार किए हैं गुड़ाई करके मिर्च के, अब इनमें मैं गोबर की खाद डाले देता हूँ।
और ये बिल्कुल ऑर्गेनिक दोस्तों तरीका मैं बता रहा हूँ मिर्च के पौधे से मिर्च लेने का, और आपका पौधा घना भी हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब जानते हैं जो हमने गोबर की खाद ली है तो एक पौधे में लगभग कितनी देनी चाहिए। तो देखिए, अगर आपका मिर्च का पौधा ज़मीन पे लगा है या आपने गमले में या ग्रो बैग में लगाया है तो देखिए दोस्तों, आप एक पौधे में लगभग 100 ग्राम गोबर की खाद डाल दें। खाद आपकी फुली डिकम्पोस्ट होनी चाहिए, कच्ची खाद नहीं होनी चाहिए। कच्ची खाद डालने से पौधे में वो खाद काम नहीं करेगी। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से खाद डाल के मैंने मिक्स कर दी है। अब देखिए दूसरे पौधे में भी ऐसा ही मैं किए देता हूँ। और ये मैंने आपको साधारण टिप्स बताई है मिर्च के पौधे से ज़्यादा मिर्च लेने की। अब ये काम मैंने कर दिया। अब समय है इसमें हम पानी डालेंगे। पानी हम उतना ही डालेंगे जितना हमें ज़रूरत है पौधे में। तो चलिए मैं पानी भी डाले देता हूँ। इसके अलावा आपको एक और बात ध्यान रखनी है, अगर आपने ग्रो बैग में या गमलों में मिर्च के जो पौधे लगाए हैं, सबसे ज़्यादा उनको धूप में रखें तो धूप से बहुत ज़्यादा विकास होता है मिर्च के पौधे पर। पानी हमने इसमें डाल दिया और जो दूसरा पौधा है उसमें भी हम डाले देते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि मिर्च के पौधे से ज़्यादा मिर्च हम कैसे ले सकते हैं और मिर्च के पौधे को ज़्यादा घना कैसे कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को हमसे जुड़ने के लिए दोस्तों अवश्य सब्सक्राइब करें। Thank you.